नारायण नारायण नारायण। श्री हनुमान जी के उपासकों के लिए इस होली पर्व पर एक रक्षा कवच के रूप में सिद्ध करने हेतु श्री हनुमान जी का पंचमुखी कवच उसके विषय में यहाँ चर्चा हो रही है। वैसे जहाँ अन्य कई स्थानों पर आप इसको पढ़ेंगे तो बहुत विस्तृत रूप में लिखा होता है, परंतु श्री हनुमान जी के जो पंचमुख है उन पंचमुखों से ये प्रार्थना की गई है इस कवच के माध्यम से कि इस मुख के द्वारा इस दिशा से हमारी रक्षा हो, तो उतना ही वहाँ पर हमें इसमें कवच में वर्णन करना है और पढ़ना है। एक प्रकार से ये दिग्बंधन हो गया, यानी दिशाओं को बांधना कि किसी भी देवता को हम प्रार्थना करते हैं तो दिग्बंधन होता है दसों दिशाओं को बांधना, या जैसे मुख्य रूप से जो चार दिशाएं होती हैं और एक ऊपर की दिशा जो ऊर्ध्वमुख जो मानी जाती है। तो पंचमुखी हनुमान जी इन पांचों दिशाओं में पांच मुखों के द्वारा रक्षा करते हैं और मूल रूप में उनका जो स्वरूप है वो साधक की रक्षा के लिए एक सूक्ष्म रूप से उनके साथ इस कवच के माध्यम से सिद्ध हो जाता है। और इस कवच के ग्यारह ग्यारह सौ पाठ करने हैं। होली की रात में आप नौ बजे के बाद जिस दिन होली जलाई जाती है आप इसको बैठ जाइए और उसका पाठ आरंभ करिए। ग्यारह सौ पाठ कर सकते हैं। और जो कहीं और जगह लिखा होता है तो उसमें बहुत सारा वर्णन लिखा होता है, उसकी भूमिका, उसके फलश्रुति और कुछ ऐसे मंत्र भी उसमें लिखे होते हैं, तो वो उन मंत्रों का उसमें पाठ करने की आवश्यकता नहीं है। एक दिग्बंधन का कभी भी जब हम साधना करते हैं तो दो बातें ध्यान रखनी पड़ती है, खास करके जो उच्च कोटि की साधनाएं की जाती है। एक तो दसों दिशाओं को बांधना आवश्यक होता है, आसन बांधना आवश्यक होता है और एक अपना कवच धारण करना पड़ता है। जैसे युद्ध में हम जाते हैं तो ये भी एक दैवी युद्ध ही होता है। दैवी जगत में जब आप जाप करते हैं, साधना करते हैं तो आसुरी शक्तियाँ भी आक्रमण करती, क्योंकि इस प्रकार के को जो भी है आप कोई सात्विक मंत्रों का जाप करते हैं तो जो तामसी आसुरी शक्तियाँ होती है उस मंत्रों के तेज के कारण उनको कष्ट होता है, तो वो आक्रमण करते हैं। वो सोचते हैं कि इसकी साधना खंडित कर दे। और बहुत से साधना में विघ्न आते हैं, जैसे कि घरों में कलह होना, मन का उच्चाटन हो जाना, कोई शरीर का बीमार पड़ जाना, या कोई ऐसे बुरे दृश्य दिखाई देना।
तो ये सारे जो समस्या जो साधना काल में आती है, मन उचट जाता है, साधना अधूरी छूट जाती है। तो इसलिए होता है कि हम लोग दिग्बंधन नहीं करते हैं, हमारा आसन बंधा नहीं होता है और कवच नहीं, हम लोग उसके मंत्र के साधना के पहले कवच नहीं पढ़ते हैं। और पढ़ने से ही काम नहीं चलेगा, वो कवच या दिग्बंधन वो आपका सिद्ध होना आवश्यक है। तो हनुमान जी के ये जो पंचमुखी कवच है उसमें इतना ही आवश्यक है जितना इसमें दिया हुआ है। यदि आप इतना ही पढ़ लेते हैं तो ये पूर्ण हनुमान कवच आपका सिद्ध हो जाता है। तो कम से कम जब भी आप किसी पूजा में, साधना में बैठे, और ख़ास करके सात्विक साधना में, तो आप एक बार इसको जब ये सिद्ध हो जाए, ग्यारह सौ पाठ करने के बाद जब ये सिद्ध हो जाए, तो एक बार, दो बार, तीन बार, जितना भी बार हो सके साधना के पहले इसको यदि पढ़ लिया जाए तो हनुमान जी की उस साधक के लिए एक प्रकार से सूक्ष्म रूप से सुरक्षा प्राप्त होती है। जैसे बजरंग बाण के द्वारा भी सुरक्षा प्राप्त होती है। तो इसको आप सिद्ध कर लें और इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, आप उसमें गूगल ड्राइव में से आप इसको डाउनलोड कर लीजिएगा। तो ये एक कल्याणकारी स्तोत्र है और इसको जो लोग श्रद्धावान हैं इसको आप सिद्ध कर सकते हैं। जो मांसाहारी नहीं है, सात्विक प्रकृति के लोग हैं, उनको ये श्री हनुमान कवच सिद्ध करना चाहिए। बहुत से ऐसे कवच है जिसमें मैं अभी इस विषय में बोलना शुरू करूँगा तो बड़ी लोगों में शंकाएँ इसमें उत्पन्न हो जाएगी, परंतु एक दिन मैं वो विषय सारे रखूँगा, ऐसा नहीं है। तो ये सारे जो विषय हैं जब आएंगे तो लोगों को समझ में आएगा कि नहीं ये किस प्रकार से किताबों में छपे होते हैं और जो मूल जो कवच होते हैं वो अलग होते हैं और उसमें कवच में इतना छाप दिया जाता है कि जो संस्कृत नहीं जानते हैं जैसे एक साधारण आदमी, तो उसको भी कवच मान के उसको भी रटना और पढ़ना शुरू कर देते हैं। जैसे मैं हनुमत कवच के बारे में यदि कहूँ कि नहीं इसको आप पढ़ो, तो उसमें दूसरी जो जहाँ पर लिखा है तो इतना लंबा है कि आप ग्यारह सौ पाठ कर ही नहीं पाओगे, कहाँ से सिद्ध होगा फिर। तो ऐसे ही है, कभी मैं सारे इस विषय पर विस्तार से चर्चा करूँगा, आप लोगों को इसके सारे रहस्य और शास्त्रीय प्रमाण के साथ ये सारे विषय मैं आपके सामने रखूँगा, तो आपकी शंकाओं का समाधान भी हो जाएगा। फिलहाल अभी सम, अभी समय नहीं है, चूँकि हम लोग भी यज्ञ आदि में सब अपने अनुष्ठान में लगे हुए हैं। तो परंतु कुछ साधकों की इच्छा थी कि होली को कुछ swamiji बताएं, तो मैं उनके लिए एक कवच ये दिग्बंधन के रूप में है, रक्षाकारक कवच है। और जो लोग आगे चल के कुछ विशेष साधनाएं सिद्ध करना चाहते हैं उनके लिए ये एक अच्छी साधना हो जाएगी, कम से कम एक रक्षा कवच उनके पास सिद्ध रहेगा। तो आप इसको सिद्ध कर लें और इस कवच का लाभ उठाएं। नारायण नारायण नारायण।